सबसे पहले दोस्तों तुम सबको काफी जाड़ा सोरी वीडियो काफी जल्दी आजानी चाहिए थी लेकिन यार चैनल पर स्ट्राइक आगे थी तो यार मैं तरहा माइंड से स्टेबल नहीं था कि इस पर वीडियो बनाओ पाऊं बट हाँ अब बात करते हैं इसके बारे में बिकोज यार वीडियो बनाओ बिना मुझे चैन नहीं मिलता है तुम सबसे बात करनी पड़ती है तुमारे बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ तो सबस्क्राइब करते हैं तो सबसे पहले यह तो मैं हिरो होने वाले है रिको एंड रोई उसके बारे मुझे बताया गया है रिक प्रेंटली गोका बेटा तो नहीं है लेकिन केंटर उरिजन से है तो हाँ इसका और इसका काफी बड़ा कनेक्शन भी हो सकता है दैन दोस्तों बात कि जाए इसके बारे में रोई के बारे में विकोज बंदा मुझे काफी जरा फैसिनेटिंग लग रहा है काफी दरा इंट तेटर यह वर इसके ऊपर यह रेड डोट एंड यह प्लिव डोट भी रहने honestly कि रहा है रही और की किश मेला रहा है डीया पांडि करने नहीं वाले तो डेफिनेटली इस पोकेबोल का राज कुछ और होने वाला है इसके उपर मैं एक सेफ प्रेड वीडियो बना के तुम्हें बता दूंगा लेकिन सबसे बड़ी बात यार यह सीरीज कब स्टार्ट होगी तो यह सीरीज जो है स्टार्ट होने वाली है 14 अप पेंडर टाइप कुछ हो सकता है यह पेंडरेंट जो है connected हो 3rd legendary Pokemon से विकोज हां similarity हमको दिख रही है बट ऐसा भी हो सकता है कि बाई सा भी कुछ और ही हो हो सकता है ना कि बाई यह रिकोर्स है से connected हो विकोज अब अभी के टाइम पर हम कुछ कह नहीं सकते कि क्या है बहुत सा तक मुझे लग रहा है कि series में जो excitement factor होने वाला है वो काफी ज्यादा होगा विकोज जिस तरीके से ace mechanism जोटो region में गया because of GS ball उसी तरीके से हो सकता है रोई जो है चाहे पाल दिया region में विकोज इस Pokeball की Mr. Soul करनी होगी ऐसा हमको दिखाया सकता है starting में रोई जो है प्रोफेसर पर दोस्तों यहां पर एक और हमको दिखाया गया है कि series जो होने वाली है एक गंटे की मतलब जो पहला episode होगा वो एक गंटे का special episode होगा one over special episode जो कि देखने में काफी ज्यादा interest आईगा अगर ही episode work कर जाता है तो यही episode decide करेगा Pokemon का future but अभी मैं इसके लिए excited हूँ लेकिन इ case की ending को देखने के लिए emotional ना हो जाओं बस यही problem है 24 मार्च को देखते हैं तो बस आज के लिए इतनी था breakdown और भी है लेकिन examicon वीडियो छोटी आ रही है